मैच ऑफ ड्रॉ बने अईयर मैच ड्रॉ होने के बाद हुए भावक एक विकेट नहीं ले पाने पर कहीं बड़ी वात सुनकर आप भी करोगे शलाम जी हा दोस्तो जैसे कि भारत और नियूजिलैंड की बीच कानपूर में खेला गया पहला टेस्ट मैच को नियूजिलैंड ने ड्रॉ करा दिया है भारतिय टीम इस मैच को लगबग जीती गई थी कि टीम इडिया को इस मैच को जीतने के लिए 6 ओवर में सिर्फ एक विकेट चाहिए था लेकिन एजास पटेल और रविंद्र अपना विकेट बचाने में काम्याब हो गया और टीम इडिया को ड्रॉ से संतोस करना पड़ा वही एक विकेट से ड्रॉ होने पर स्रियस एयर ने बुमरा को लेकर बड़ी बात कही है दोस्तो यह ने क्या कहा है यह तो आपको बताएंगे ही लेकिन उससे पहले आप कमेंट करके बताएं क्या बुमरा होते तो भारतिय टीम इस मैज को जितने में काम्याब हो जाती कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं दोस्तो कानपू टेश्ट के आखरी दिन टीम इंडिया के पास जीत का अच्छा मौका था लेकिन कीवी बले बाजो ने कमाल का डिफेंस दिखाते हुए भारतिय टीम से ये शुकून चेन लिया युजिलेंड के 9 विकेट गिर चुके थे लेकिन भारतिय स्विनर्स अंतिम 52 गेंदों में आकरी विकेट नहीं ले पाए इजास पटेल और रचिन रविंद्र की जोड़ी बड़े आराम से अस्विन जटेजा और अक्षर पटेल जैसे गिनबाजों की बालों को खेल गई और नतीजा मैच ड़ा रहा मैच ड़ा कराने में टॉम लेथम, विलियम सरम विले, केन विलियम संद, रचिन रविंद्र और इजास पटेल ने एहम भूमिका निभाई ड्रा जेल चुकी है, भारत के साथ ऐसा तीसरी बार हुआ है, जब चौती पारी में विरोल्दी टीम के 9 विकेट गिर गए, लेकिन इसके बावजूर टीम इडिया नहीं जीत पाई वही दोस्तो मैन अब दो मैच बने अईयर ने टीम इडिया की इस हार वाली ड्रा से रो पड़े, क्योंकि टीम इडिया जीत की मुहाने पर खड़ी थी, वही हार के बाद अईयर ने कहा भले ही ये मैच ड्रा हुआ है, लेकिन मुझे ऐसा महसूस हो रहा है, जैसे हम इस को नहीं तोड़ पाए, शायद हमने सुबह की सत्र में विकेट नहीं लिया, उसी का खाम्याजा हमें भुगदना पड़ा, वही दोस्तों अईयर ने आगे कहा हमारी फास्ट बॉलिंग इस मैच में कम जोर रही, हमें सुबह की नमी का फायदा उठाना चाहिए थे, लेकिन हम ऐसा नहीं कर पाए, वही उन्होंने कहा हमें इस मैच में आज आखरे दिन बुमराह की कमी खली, शायद बुमराह होते तो नतीजा हमारे पक्ष में होता